ये मेरा और जन्नत का आपस का मामला है। और रही तुम्हारी बात, तो अच्छी तरह से सुन लो कि मेरा नाम जन्नत के नाम के साथ हमेशा के लिए जुड़ चुका है। बेहतर यही होगा कि तुम मेरा नाम हमेशा के लिए अपने जहन से मिटा दो।
जिस तरह आप अपना नाम जन्नत के नाम के साथ नहीं मिटा सकते, उस तरह मैं भी आपको नहीं बुला सकती।
किस बात को लेकर परेशान है? अब तो कोई परेशानी की बात भी नहीं।
जब तुम्हारी ऐसी बातें सुनता हूँ ना तो परेशान हो जाता हूँ। मुझे समझ में नहीं आता कि जो कुछ तुम कर रही हो क्या वो हकीकत है या मेरी आंख का धोखा।
ज़मान, मुझे तो बहुत डर लग रहा है। शफ़क़त जेल से भाग गया है और कहीं ऐसा ना हो कि वो हमारे खिलाफ कुछ।
अरे वो भाग कर जाएगा कहाँ, आज नहीं तो कल पकड़ा जाएगा।
और अगर पकड़े जाने से पहले उसने हमें कोई नुकसान पहुंचा दिया तो?
आप परेशान नहीं हो, बहुत जल्दी पकड़ा जाएगा। और अच्छा है ना, जब वो चार दिन जेल में रहेगा ना तो उसकी अकल ठिकाने आ जाएगी।
उसने जो भी तुम्हारे साथ किया था उसकी उसे सजा तो मिलेगी ना।
मैंने उससे कहा कि मेरी अम्मी तो तुमसे बहुत मोहब्बत करती हैं, और लेकिन पता नहीं क्या हो गया, वो समझती है कि सब यहाँ उसके दुश्मन है। और आखिर में उसने ये भी कह दिया कि तुम्हें अपनी अम्मी मोहब्बत और मुझे अपना बेटा। मुबारक।
फिर तुमने क्या फैसला किया है?
मैंने फैसला किया अम्मी कि मैं उसे तलाक दूं।
अहमर बेटा, जन्नत को तुम तलाक नहीं देना।
अम्मी, मैं आपको अपना आखिरी फैसला सुना चुका हूँ और मैं अपना फैसला नहीं बदलूंगा।
तुम्हें अपना फैसला बदलना पड़ेगा। तुम अगर जन्नत को तलाक दोगे तो उसकी हक मेहर की रकम दस लाख हमें अदा करने पड़ेंगे। तुम भूल गए, उसके होशियार बाप ने हक मेहर बढ़वा दिया था। हमारे हाथ पैर तो उसी दिन कट गए थे। इतने सारे पैसे हम कहां से लाएंगे?
हम बैंक से लोन ले लेंगे अम्मी।
वाह बेटा वाह, लोग घर बनाने के लिए लोन लेते हैं और तुम। नहीं नहीं नहीं,
तो फिर मैं क्या करूं अम्मी? मुझे जन्नत की धोखेबाजी का कोई जवाब तो देना होगा ना।
तुम समिया से शादी कर लो, उस बीबी की अकल ठिकाने आ जाएगी और वो तुमसे खुला मांग लेगी और इस तरह हमें दस लाख भी नहीं देने पड़ेंगे।
मुझे इस बारे में सोचने के लिए कुछ वक्त देना।
लेकिन जल्दी फैसला करना बेटा।
ये क्या कह रही हो जन्नत?
ठीक कह रही हूँ ज़ोहरा बाजी, जब शादी के सारे कार्ड्स बट चुके हैं, अब जाकर वो कह रही है कि फैक्ट्री उनके नाम कर दीजिए।
बहुत घटिया हरकत है ये, शर्म भी नहीं आई उनको ये बात करते हुए। शादी से एक दिन पहले फैक्ट्री नाम लगा दे, ये कैसे हो सकता है?
मुझे तो खुद कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मैं अब क्या करूं।
तुम ऐसा करो, काशिफ से बात करो।
उससे क्या होगा?
हो सकता है उसे किसी बात का इल्म ही ना हो, उसकी माँ अपने पास ही बातें बना रही है।
ठीक है, मैं उसे कॉल करती हूँ।
रहने दो, कॉल मत करो, उसे जाकर मिलो, बैठ के अच्छी तरह तफसील से पूरी बात बताओ ताकि उसकी समझ में बात आए अच्छी तरह। लड़की वालों को लोग कमजोर समझते हैं, खुदा का खौफ निकल गया इनके जहनों से। हद है, फैक्ट्री ना।
काशिफ कहाँ जा रहे बेटा?
अब अम्मी मुझे कुछ काम है।
मगर जा कहाँ रहे हो?
अम्मी मैंने कहा ना मुझे कुछ जरूरी काम है, मैं आके आपको बताऊंगा।
अब माँ से भी छुपाओगे?
वो मैं कासिम से मिलने जा रहा हूँ, आके आपको डिटेल्स देता हूँ।
अहमद, क्या बात है बेटा, क्यों इतने अंधेरे में बैठे हुए थे तुम?
बस अम्मी, जब इंसान के खुद के अंदर अंधेरा ही अंधेरा हो तो बाहर की रोशनी से उसे कोई फर्क नहीं पड़ता।
ऐसी बातें मत करो बेटा, मत लगाओ दिल को कोई रोग।
नहीं अम्मी, ये कोई रोग नहीं, और ना ही मैं किसी के लिए आंसू बहाऊंगा।
शाबाश मेरा बच्चा। आ, एक काम करो अहमद, तुम बाहर निकल जाओ थोड़ी देर के लिए, ये जो डिप्रेशन है ना वो भी कम हो जाएगा।
जन्नत, जन्नत, महक, साइम, महक, पता नहीं किसी को मेरी आवाज क्यों नहीं जा रही। मैं यहाँ से उठकर जा भी नहीं सकती हूँ। पता नहीं सब कहाँ हैं। फोन करती हूँ, सिग्नल ही नहीं आ रहे।
क्या बात है जन्नत, इस तरह क्यों बुलाया?
तुम Sila से शादी करना चाहते हो?
ये कैसा सवाल है?
सवाल के बदले में सवाल नहीं किया जाता, जवाब दिया जाता है। जवाब दो।
मैं Sila से मोहब्बत करता हूँ, इसीलिए उससे शादी करना चाहता हूँ।
मोहब्बत की शादी में कोई शराइत नहीं होती।
शराइत? मैं कुछ समझा नहीं, क्या कहना चाहती हूँ? कौन सी शराइत?
जानबूझकर अनजान बनने की जरूरत नहीं है।
देखिए मैं सीरियसली आपसे कह रहा हूँ, मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा, आप प्लीज खुल के बात करें।
तुम बारात तब लेकर आओगे जब हम अपनी फैक्ट्री तुम्हारे नाम कर देंगे।
What?
Sila, Sila, क्या हुआ? क्यों चीख रही हो? क्या हुआ है?
सर बाजी, मैं बैठी हुई थी, अचानक से मेरी आंख लग गई। मैंने बहुत भयानक सा ख्वाब देखा।
कैसा ख्वाब देखा?
मैंने देखा एक बड़े से घर में मैं बैठी हुई हूँ, अपनी सहेलियों के साथ हंस रही हूँ, बोल रही हूँ, और अचानक से अचानक से एक औरत आती है, वो मुझे घसीटती हुई ले जाती है और मुझे खाई में खाई में धक्का दे देती। फिर मेरी अचानक से आंख खुल जाती है।
ख्वाब कभी सच्चे होते हैं? ये कोई ऐसे शैतानी ख्वाब होगा, ऐसे डर रही हो तुम। पागल हो तुम तो बिल्कुल ही। कुछ नहीं होगा, चुप हो जाओ, शाबाश।
जन्नत कहाँ है?
ये घर में होगी, काम कर रही होगी।
आप उसको प्लीज भेज दें यहाँ पे, मुझे डर लग रहा है।
सिला, इसमें डरने वाली कौन सी बात है, बस ख्वाब तो, तो और सारे ख्वाब सच्चे थोड़ी होते हैं। और चुप हो जाओ, मैं हूं ना तुम्हारे पास, आओ मेरे पास आओ। शाबाश, कुछ नहीं होगा, मैं हूँ। अब तुम्हें कैसे बताऊं सिला कि तुम्हारा दिल तुम्हें आगाही दे रहा है और वो औरत कोई और औरत नहीं है, काशिफ की माँ ही है।
तो ये वजह है तुम्हारे घर ना आने की।
देखिए, मुझे ये सब कुछ नहीं पता कि अम्मी ने ये सब कुछ आपसे क्यों कहा है और और शादी करवाने के पीछे उनका ये मकसद था, मैं हरगिज नहीं जानता था। लेकिन लेकिन प्लीज मैं सबके लिए आपसे बहुत माजरत ख्वाह हूँ।
अब तुम सारी बात जान ही गए हो तो बता दो, बारात लेकर आओगे भी या नहीं, या मेरी बहन सारी जिंदगी इस बदनामी के दाग को लिए बैठी रहेगी?
सिला पे सौ फैक्ट्रियां भी कुर्बान है जन्नत। मैं सबके लिए आपसे आपसे दिल से सॉरी कह रहा हूँ, and I really mean it. आप आप बेफिक्र हो जाएं, बस प्लीज सिला से कुछ मत कहिएगा।
मैं ये बात उसे बताकर जीते जी नहीं मार सकती।
Thank you.
Sila, Jannat, Jannat, कहाँ है ये दोनों मनहूस?
क्या हो गया है? क्यों चिल्ला रहे हैं?
कहाँ है ये दोनों मनहूस बहनें?
अब्बू, आप मेरी बहनों को मनहूस क्यों कह रहे हैं?
भाई आपके हाथ में क्या है?
पीछे हटो। अब मुझे बताओ कि ये दोनों बहनें कहाँ हैं?
जन्नत का तो पता नहीं, लेकिन सिला ऊपर है अपने रूम में।
हम ही देखता हूं जाकर। हट।
अब्बू, अब्बू रुक जाए।
अच्छा, तो तू यहां छुपी बैठी है?
खबरदार अब्बू जो आपने मेरी बहन को कुछ कहा।
तो चुप कर।
बुआ, आप इतने गुस्से में क्यों हैं?
चल चल, मैं तेरा कोई अब्बू अब्बू नहीं हूं। अब ये साइन कर इसके ऊपर।
ये क्या है?
ये पावर ऑफ अटॉर्नी है।
तू सब कुछ मेरे नाम कर रही है, और कहाँ है वो जन्नत?
ना मैं कुछ करूंगी ना ही जन्नत।
मेरे आगे जबान चलाती।
अब्बू, आपने एक लफ्ज भी और कहा तो मैं।
ओए, मेरे आगे जबान चला।
अब्बू, क्या हुआ अब्बू?
ज़मान, अब्बू,
एम्बुलेंस बुलाओ सितरा।
मुझे तो पहले दिन ही वो लड़की ठीक नहीं लगी थी। वैसे अहमद, वो लड़का कौन था?
मैं नहीं जानता अम्मी वो कौन था, लेकिन वो दोनों आपस में बहस कर रहे थे।
अरे बहस क्या करें, वो बता रही होगी उसको कि तुमसे जान छूटी उसकी।
मैं जन्नत को कभी माफ नहीं करूंगा, बहुत बड़ा धोखा दिया उसने मुझे।
अरे बेटा, दिल छोटा करने की कोई जरूरत नहीं है। अल्लाह ने समिया की सूरत में तुम्हें एक अच्छा मौका दिया है, तुम फिर से अपनी जिंदगी को असर नौ शुरू कर सकते हो।
अम्मी, मैं समिया से शादी करने के लिए तैयार हूं, मुझे और वक्त नहीं चाहिए।
अल्लाह तुम्हें खुश रखे बेटा।
हुआ क्या है ज़मान को?
मैंने पूछा है, वो लोग टेस्ट कर रहे हैं और सीटी स्कैन भी हो रहा है उनका।
परेशान नहीं हो, ज़मान अबू को कुछ नहीं होगा, हमारी दुआएं उनके साथ हैं।
तुम लोग वाकई बहुत अजीम बहन हो। ज़मान ने इतना कुछ कर दिया तुम लोगों के साथ, फिर भी तुम लोग उनकी सलामती के लिए दुआ कर रहे हो।
क्या हुआ जन्नत, किसका मैसेज है?
तुम तुम रेस्टोरेंट क्यों गई थी? क्या देखा अहमद ने? बताओ।
काशिफ से मिलने।
काशिफ को मिलने, लेकिन क्यों?
Sila, वो मामला खत्म हो चुका है।
मुझे बताओ जन्नत।
काशिफ की मां ने शर्त रखी है कि बारात तब तक नहीं आएगी जब तक फैक्ट्री काशिफ के नाम ना कर दी जाए।
क्या?
लेकिन इसमें काशिफ का कोई कसूर नहीं, वो तो जानता तक नहीं है सब कुछ।
तुम सच कह रही हो?
मेरा यकीन करो Sila.
फिक्र मत करो, इंशाअल्लाह तुम्हारे अब्बू को कुछ नहीं होगा।
अब्बू के सारे गुनाहों की सजा हमें मिल जाए, लेकिन उन्हें कुछ ना हो।
कुछ नहीं होगा
महक,
अब्बू को, कुछ नहीं होगा।
देखना वो बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे।
जो कुछ भी हुआ काशिफ, वो नहीं होना चाहिए था। सामान अब्बू की इतनी तबीयत खराब है, बस तुम दुआ करना कि वो जल्दी ठीक हो जाए।
काशिफ कहाँ रह गए थे बेटा? जानते भी हो कितनी फिक्र हो रही थी मुझे तुम्हारी।
फिक्र, मेरी फिक्र? फॉर गॉड सेक अम्मी, बस कर दें आप।
क्या बस कर दूं?
झूठ बोलना। मुझे लगा था कि आपको एहसास हो गया है, आप बदल गई हैं, लेकिन नहीं, आपको अपनी गलती का एहसास नहीं हुआ था, आपको अपनी माली परेशानी का एहसास हुआ था।
और नाम आप मेरा लेती रही हैं। क्यों अम्मी, आखिर क्यों क्यों आप ये सब कुछ कर रही हैं? फिर मेरा सौदा करने चली हैं आप।
सौदा? कैसा सौदा बेटा?
डैड, ये आप अम्मी से ही पूछें। इन्होंने Sila के घर बारात ले जाने के बदले में उससे फैक्ट्री मेरे नाम कराने को कहा है।
क्या कह रहे हो काशिफ?
ठीक कह रहा हूं, अगर आपको यकीन नहीं आता तो पूछें इनसे। और आपको पता है इस सब की वजह से वहां क्या हुआ है?
Sila तो ठीक है ना बेटा?
Sila को कुछ नहीं हुआ डैड, लेकिन ज़मान अंकल को हार्ट अटैक हुआ है और वो इस वक्त हॉस्पिटल में है।
ओह my God,
अम्मी, मैं आपको सारी जिंदगी माफ नहीं करूंगा और अब आप तरसेंगी मेरी शक्ल देखने के लिए।
काशिफ, काशिफ,
मुझे तो अपने आप से भी नफरत हो रही है और तुमसे तो हो ही रही है। ये सब कुछ मेरी वजह से हो रहा है। अगर मैंने तुम्हें शुरू दिन से ढील ना दी होती तो आज तुम मेरे बेटे का घर इस तरह बर्बाद ना करती।
अगर आप ही ऐसी हिम्मत हार जाएंगे तो साहिम और महक को कौन संभालेगा?
बच्चों की हिम्मत ना टूटे इसलिए मैं यहाँ पे।
बहुत चाहती है ना आप ज़मान अब्बू को?
चाहने से कुछ नहीं होता, वो जैसे भी है तो मेरे शौहर ना।
आपको इतना भी एहसास नहीं हो नफरत की आग में कि आप अपने ही बेटे की जिंदगी के साथ खेल रही हैं?
मैं तो सिर्फ इस चुड़ैल से तुम्हें बचाना चाह रही थी।
लेकिन बचना तो मुझे आपसे चाहिए था।
तमीज से बात करो अहमद, माँ हूं तुम्हारी मैं।
ज़मान खान की फैमिली आप लोग हैं?
क्या हुआ अब्बू को, कैसे हैं वो?
उन्हें ब्रेन हेमरेज हुआ है और उनके हेमाटोमा पे एक क्लॉट जम गया है।
क्या डॉक्टर साहब, अब्बू अब्बू बच तो जाएंगे ना?
डॉक्टर साहब प्लीज आप उन्हें किसी भी तरह बचा लें।
हम ऑपरेशन कर रहे हैं, आप लोग दुआ करें ताकि इंशाल्लाह उनकी जान बच जाए।
फिक्र मत करो, तुम लोगों के अब्बू को कुछ नहीं होगा।
ऑपरेशन के बाद भी उनकी लेफ्ट साइड जो है वो मफलूज रहेगी।
Sila, uncle की तबीयत अब कैसी है?
Zaman operation theatre में।
आप फिक्र मत कीजिएगा, जल्दी सब कुछ ठीक हो जाएगा। वैसे ये सब कुछ हुआ कैसे?
बहुत लंबी कहानी है। बात मुख्तसर सी है कि इसमें मासूमा आंटी की कोई गलती नहीं है।
Sila, मैं मैं जो भी कुछ हुआ है उसकी वजह से मैं, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। मैं जन्नत से तो माफी मांग चुका हूँ, जो कुछ हुआ है I am really sorry for that.
Please Kashif, ये इन बातों का वक्त नहीं है।
मुझे तो तुम्हारी उजलत देखकर ही अंदाजा हो गया था, लेकिन फिर भी दिल कहता था कि शायद तुम बदल गई होगी। मैंने तो तुम जैसी मां नहीं देखी, अपनी औलाद की दुश्मन, अनापरस्त, खुद गर्ज और मतलबी। मुझे तो अपने आप से भी नफरत हो रही है और तुमसे तो हो ही रही है। ये सब कुछ मेरी वजह से हो रहा है। अगर मैंने तुम्हें शुरू दिन से ढील ना दी होती तो आज तुम मेरे बेटे का घर इस तरह बर्बाद ना करती। मासूमा, मैंने भी आज एक फैसला कर लिया है, अब तुम मेरी सूरत को भी तरसोगी। मत लो अपनी मतलब परस्त जबान से मेरा नाम। छोड़कर जा रहा हूं मैं भी, अब बैठी रहना यहीं पर।
अगर आप ही ऐसी हिम्मत हार जाएंगे तो साहिम और महक को कौन संभालेगा?
बच्चों की हिम्मत ना टूटे इसलिए मैं यहाँ पे।
बहुत चाहती है ना आप ज़मान अब्बू को?
चाहने से कुछ नहीं होता, वो जैसे भी है तो मेरे शौहर ना।
हाँ, कह तो आप ठीक रहे हैं। ऐसे वक्त में तो इंसान।
अहमर को बताया तुमने?
मैं उन्हें बता भी दूंगी तो वो नहीं आएंगे। ऐसे में उन्हें बता दिया है कि हमारा अब गुजारा नहीं।
देखो जन्नत, मैं नहीं जानती कि तुम्हारे और अहमर के बीच में क्या प्रॉब्लम है, लेकिन मेरा मशवरा यही है कि तुम उसे बता दो।
मैं आपसे ये नहीं कहती कि आप रुक जाएं या आप मुझे माफ कर दें। बस आपसे गुजारिश है, जितनी जल्द हो सके मुझे अस्पताल ले चलिए।
खाला, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है कि अहमर ने मुझसे शादी के लिए हाँ कह दी है। कहीं मैं ख्वाब तो नहीं देख रही हूँ?
नहीं बेटा, तुम ख्वाब नहीं देख रही, अब तो तुम्हारे ख्वाब का सच्चा होने का वक्त आया।
अम्मी,
वैसे इस मनहूस से जान छुड़ाना इतना आसान नहीं था, वही दस लाख वाली शर्त।
वैसे खाला, आपने तो रातों रात ही उसका पत्ता साफ कर दिया।
इतनी आसानी से नहीं बेटा, दिन रात मैंने उसको इतना तंग किया है, इतना तंग किया है कि वो भी याद रखेगी। और फिर अहमर और उसके बीच में गलत फहमियां मैंने डाल दी। और तुम्हें पता ताबूत में आखिरी कील किसने ठोकी?
किसने?
खुद उसने।
वो कैसे?
पता नहीं किसी लड़के से मिल रही थी, अहमर ने खुद ही देख लिया।
जो देखा वो नजर का धोखा था, लेकिन जो सुना है वो बिल्कुल सच है।
क्या कह रही हो बेटा, नजर का धोखा सच?
बस अम्मी, मजीद कोई झूठ बोलने की जरूरत नहीं है और ना ही ये सब ड्रामा करने की। सब कुछ सुन लिया मैंने। आपको इतना भी एहसास नहीं हो नफरत की आग में कि आप अपने ही बेटे की जिंदगी के साथ खेल रही हैं?
मैं तो सिर्फ इस चुड़ैल से तुम्हें बचाना चाह रही थी।
लेकिन बचना तो मुझे आपसे चाहिए था।
तमीज से बात करो अहमर, माँ हूं तुम्हारी मैं।
लेकिन अफसोस, ना तो आपने मां बन के सोचा और ना ही देखा। शर्म नहीं है आपको ये सब कुछ करते हुए?
अहमर वो दरअसल।
तुम तो चुप ही रहो तो बेहतर है। एक लफ्ज मत बोलना समिया। खुद को मेरा दोस्त कहती थी ना, दोस्त बन के दुश्मनी निभाना कोई तुमसे सीखे।
अहमर, उसने तो हमारी सारी बातें सुन ली। क्या होगा समिया?
खाला मेरा तो टिकट करवा दें आप कल का।
अम्मी आप यहाँ क्यों आई हैं? आपको यहाँ नहीं आना चाहिए था।
काशिफ, अपने वालिदैन से इस तरह बात करते हो?
देखा अम्मी, आप हमेशा जिसके खिलाफ रही हैं वही आज आपकी तरफदारी कर रही है।
आज मैं तुम्हारे लिए नहीं, Sila के लिए आई हूँ। एक दफा तुमसे दिखावे की माफी मांगी थी बेटा, आज सच की माफी मांगने की ना जरूरत है ना हिम्मत। अब तुम ही बताओ मैं क्या करूं। तुम जो चाहे मुझे सजा दे दो। मुझे बेहद दुख है कि आज तुम सब यहाँ मेरी वजह से हो।
नहीं आंटी, आपकी वजह से कुछ नहीं हुआ, आप इत्मीनान रखें।
Sila बेटा, अगर हो सके तो इस बात को भूल जाओ कि फैक्ट्री की भी कोई बात हुई थी। सब कुछ वैसे ही होगा जैसे पहले से डिसाइडेड है।
मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए Sila. बेटा, अगर तुम चाहो तो हम हमारा घर तुम्हारे नाम कर सकते हैं।
आंटी, आप अपना मकान तो मेरे नाम कर सकती हैं, लेकिन घर नहीं। घर बनाने के लिए दूसरों की खुशियों का ख्याल रखा जाता है। अब ये सब बातें हम बाद में करेंगे।
मैंने तुम्हारा बहुत दिल दुखाया जन्नत, बहुत शर्मिंदा।
अचानक से इतनी तब्दीली, मेरे अब्बू हॉस्पिटल में इसलिए तरस खा रहे हैं।
ऐसी बात नहीं है, हमारे दरमियान जितने मसाइल थे, जितनी मिसअंडरस्टैंडिंग थी, सब अम्मी की वजह से थी और वो अब सब खत्म हो गई है। मैंने अम्मी की हकीकत जानी है।
तो फिर एक और हकीकत जान ली। आपने जो रेस्टोरेंट में देखा वो आधा सच था। पूरा सच ये है कि वो काशिफ था, सिला का मंगेतर।
I am sorry Jannat. Zaman uncle कैसे हैं?
अब वो बेहतर है, डॉक्टर्स ने ऑपरेशन करके क्लॉट निकाल लिया है।
अल्लाह का शुक्र है, वो पूरी तरह ठीक हो जाए उसके बाद मैं तुम्हें घर ले चलूंगा।
नहीं, मैं तब तक नहीं चाहूंगी जब तक आंटी नहीं चाहती।
हाँ बोलो काशिफ।
सिला, कल बारात का दिन है, मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, तुम ही बताओ।
देखो काशिफ, भले ही ज़मान अब्बू हमारे सगे बाप नहीं है, लेकिन हमारी अम्मी ने हमेशा हमें यही सिखाया कि हम उनको अपने अब्बू माने। तुम ही बताओ, जब उनकी हालत ऐसी है तो मैं कैसे उनको छोड़कर जा सकती हूँ? देखो काशिफ, जहाँ तुमने इतना इंतजार किया है ना, वहाँ थोड़ा सही।
ठीक है, जैसा तुम चाहती हो वैसा ही होगा, फिक्र मत करो।
तुम नाराज तो नहीं होगे ना?
नहीं सिला, मेरी मोहब्बत खुद गर्ज नहीं है, मैं इंतजार कर लूंगा, फिर चाहे वो इंतजार उम्र भर का ही क्यों ना हो।
मुझे तुमसे यही उम्मीद थी Kashif। Thank you.
You are most welcome.
अल्लाह हाफिज।
अपना ख्याल रखना, खुदा हाफिज।
तुम ये जिद छोड़ क्यों नहीं देते?
जिद तो आप कर रही हैं, मुझे तो आपको ये सब कुछ बताना ही नहीं चाहिए था शायद, वरना आज ये सब कुछ इस नहज तक ना पहुंचता।
मान अब्बू, हमने हमेशा आपको अपने अब्बू की जगह ही समझा।
हमने आपको तभी माफ कर दिया था जब आप उस रात अस्पताल में थे।
वाकई तुम
एक अजीम माँ की अजीम बेटियां हो।
क्योंकि आज मैं और तुम अपने इस घर की रौनक को वापस लेकर आएंगे, यानी जन्नत को।
मैं जानती हूँ ज़मान अब्बू ने हमारे साथ बहुत बुरा किया है, लेकिन अल्लाह तू बड़ा गफूर और रहीम है, उनको मुआफ कर दे। हमने भी उन्हें मुआफ कर दिया है, उन्हें जल्द अज जल्द सेहत याब कर दिया। आमीन।
रुको अहमद बेटा, कब तक अपनी माँ से इस तरह नाराज रहोगे तुम?
जब तक आप मेरी बात मान नहीं जाती अम्मी।
तुम ये जिद छोड़ क्यों नहीं देते?
जिद तो आप कर रही हैं, मुझे तो आपको ये सब कुछ बताना ही नहीं चाहिए था शायद, वरना आज ये सब कुछ इस नहज तक ना पहुंचता।
ज़मान अब्बू, आपने हम सबको बुलाया?
हाँ, मैंने तुम लोगों से बहुत अहम बात करनी है।
मैंने तुम लोगों को बहुत दुख दिए और तुम्हारी माँ को भी कोई खुशी नहीं दे सका। तुम लोगों के साथ मैंने बहुत ज्यादती की। आज मैं तुम लोगों से तुम लोगों से माफी मांगना चाहता हूँ।
आप हमारे अब्बू हैं।
ज़मान अब्बू, हमने हमेशा आपको अपने अब्बू की जगह ही समझा।
हमने आपको तभी माफ कर दिया था जब आप उस रात अस्पताल में थे।
वाकई तुम एक अजीम माँ की अजीम बेटियां हो। सबब पेपर दो।
जी, वो पेपर्स आ गए हैं।
कौन से पेपर्स?
तुम लोगों की फैक्ट्री और जायदाद ज़मान ने वापस कर दी है, तुम लोगों के नाम कर दी है।
हम आपकी बेटियां हैं, हमें आपकी मोहब्बत और शफकत के अलावा कोई जायदाद और पैसा नहीं चाहिए।
ज़मान अब्बू, हमें कुछ भी नहीं चाहिए। ये सब कुछ तो साइम और महक का हक है।
नहीं सिला, ये सब तुम्हारा भी है और जन्नत।
तुम और महक ही हम लोगों के असासे हैं।
अहमद, कहाँ जा रहे हो बेटा?
अम्मी ऑफिस ही जाऊंगा और कहाँ जाऊंगा?
आज ऑफिस नहीं जाओ तुम।
क्यों?
क्योंकि आज मैं और तुम अपने इस घर की रौनक को वापस लेकर आएंगे, यानी जन्नत को।
वाकई अम्मी।
मैं बैग लेकर आती हूँ।
ठीक है।
देखिए जरा, माशाल्लाह बेटे के चेहरे की रौनक तो देखिए।
ये लीजिए चाय। ये लीजिए।
बेटा तुमने क्यों तकलीफ की, साबिर से कह दिया होता।
अम्मी, जो मजा अपने घर के काम करने में खुद से है ना, तो फिर किसी और से क्यों कहें।
देखा मासूमा, ऐसी होती हैं बहुएं।
अच्छा जी, बहू के आते सारी तारीफें बहू की, बेटे को भूल गए।
अरे भाई, बेटे के दम से ही तो बहू भी है।
जी नहीं, ये सारी बहारें मेरी बहू के दम से हैं।
आप लोग चाय पी लें, ठंडी हो जाएगी।
जी जी मैडम, क्यों नहीं।
लो भाई, फिल्म तो खत्म हो गई।
कैसी लगी आपको फिल्म?
फिल्म तो ठीक थी, लेकिन हैप्पी एंडिंग देख के दिल खुश हो गया।
हैप्पी एंडिंग ही होनी चाहिए थी।
कहाँ जा रही हो?
मैं अभी आती हूँ। अम्मी,
आहिस्ता, अब्दुल्ला भी कच्ची नींद में है, अभी अभी उसकी आंख लगी है, जब उठ जाए ना फिर ले जाना इसे।
Thank you अम्मी।
जीती रहो मेरा बच्चा। कितने मजे से सो रहे हैं।
टूटे हैं सारे।